नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जिसके चर्चे बहुत सारे लोग करते रहते हैं और बहुत ज़्यादा कमेंट्स इसी कंपनीज के ऊपर आते रहते हैं। क्योंकि आज जिस कंपनी के बारे में बात करूँगा वो रिलायंस कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, मतलब रिलायंस ग्रुप के साथ जुड़े हुए हैं। आप कहेंगे सर क्या ये कंपनी रिलायंस का ही कोई सब्सिडरीज कंपनी है, क्या रिलायंस का मुकेश अंबानी जी का कंपनी है? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। आज का जो कंपनी है वो अनिल अंबानी जी का कंपनी है। तो अनिल अंबानी आप सभी जानते हैं मुकेश अंबानी जी का ही भैया है और उनके बिजनेस में जिस तरीके से उन्होंने बिजनेस को चलाया उस बेसिस में आज देखा था, मतलब देखेंगे वो हीरो से आज जीरो बन चुके हैं, जीरो बन चुके हैं, क्योंकि वो टोटली बैंकक्रफ्ट हो गया। तो सिर्फ एक ही कारण में उनका मतलब जो लग्जरीज लाइफ था, वो ऑफिस जाते थे हेली मतलब हेलीकॉप्टर के माध्यम से, साथ ही साथ लग्जरीज सब कुछ कर रहे, करते थे, बिजनेस के ऊपर उतना फोकस नहीं था। देखिए जो लोग बिजनेस के ऊपर फोकस रखते हैं, खुद के लाइफस्टाइल के ऊपर नहीं, तो वो हमेशा आगे बढ़ते हैं। उसका एग्जाम्पल है मतलब रिलायंस के दोनों ही बेटे, एक है मुकेश अंबानी और दूसरा है अनिल अंबानी। आज अनिल अंबानी का कैपिटल जीरो के आसपास है, मगर मुकेश अंबानी आज मिलीनियर बिलीनियर बन चुके हैं। तो आज उसी से जुड़े हुए कंपनीज के बारे में बात करूंगा जो एक टेलीकॉम सेक्टर से बिलोंग करते कंपनीज है, जिसका नाम है rcom. तो देखिए Penny Stock मतलब आप सभी जानते हैं, Penny Stock मतलब एक मतलब कुछ छोटे पैसे से आप निवेश कर सकते हैं, इसको Penny Stock कहा जाता है। Penny Stock के ऊपर निवेश करना मतलब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सर मैं अगर मेरे फंड एक लाख रुपया मैं कोई Penny Stock में निवेश कर दूं, मान के चलिए जिसका प्राइस अभी एक दो पाँच रुपये के आसपास है, अगर वो कंपनी दस रुपये चला जाए तो मेरा फंड तो डबल हो जाएगा। मान के चलिए किसी कंपनी का प्राइस एक रुपये के आसपास है, तो एक रुपये के आसपास कंपनी अगर पाँच रुपया चला जाए तो मेरा फंड तो पाँच गुना हो जाएगा। तो ऐसे सोचकर वो निवेश कर देते हैं। तो मैं एक चीज़ आपको पहले एक आपको मैं जरूर कहूँगा, तब ध्यान से इस, इस बात को ऑब्जर्व करना, उसके बाद आपके, आपको दिल से सोचना पड़ेगा इस चीज़ को कि आप स्टॉक मार्केट में मान के चलिए पाँच साल दस साल पंद्रह साल आए हुए हैं, तो इन्वेस्टर कितने पुराने सालों से है, क्या इन्वेस्टर बेवकूफ़ है, क्या उसको पता नहीं कि कौन सा कंपनी उसको मल्टीबैगर रिटर्न दे सकते हैं, क्या Penny Stock में उसको पता नहीं उसका कितने बड़े टीम्स है, वो हमेशा स्टॉक फाइंड आउट करते रहते हैं, हमेशा हर कंपनी के ऊपर डिटेल्स डेटा फाइंड आउट करते रहते हैं।
क्या उसको पता नहीं था कि एक Penny Stock आज दो रुपया चल रहा है, कल जाके पाँच रुपये बन जाएगा, कल कल जाके दस रुपये बन जाएगा। उस वो तो करोड़ों यहाँ पे ही निवेश कर देते, तो वो तो करोड़ मतलब मान के चलिए यहाँ पे वो सौ करोड़ निवेश कर देते, तो वहाँ पे कितना बनता, करीबन हज़ार करोड़ बन जाता। तो ऐसे तो वो खुद कर सकते थे। फिर भी आपको कोई भी इंस्टीट्यूशन आपको Penny Stock में नहीं दिखेगा। हाँ, छोटा मोटा वो निवेश करते हैं उसका एज ए ट्रेडिंग पर्पस में, मान के चलिए एक एक साल के लिए, छः मंथ के लिए ट्रेडिंग करने के लिए वो निवेश करते हैं। As a long term vision के लिए पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल तक उसको होल्ड करेंगे, ऐसे वो कभी भी निवेश नहीं करते। तो आप किस बेसिस से निवेश कर रहे हैं मुझे पता नहीं। मैं भी मार्केट में जब आया था तभी मैं Penny Stock के ऊपर ज़्यादा फोकस रखते थे। हर कोई करता है जब मार्केट में पहले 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 आते आ जाते हैं, क्योंकि देखिए लोगों के मन में एक थिंकिंग होता है, लोग चाहते हैं कि मैं स्टॉक मेरे पास एक लाख रुपया में हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार क्वांटिटी हो, उसको क्वांटिटी से प्यार है। उसको कंपनी में एक एक कंपनी में वो दस शेयर नहीं खरीदारी करेंगे, वो पाँच हज़ार शेयर खरीदारी करेंगे, पाँच हज़ार क्वांटिटी शेयर खरीदारी करना चाहेंगे, दस शेयर नहीं खरीदारी करें करना चाहेंगे, क्योंकि दस शेयर उसको कम लग रहा है, पाँच हज़ार उसको ज़्यादा लग रहा है, जो कंपनी Penny Stock है। तो मैं यही कहूँगा, ये आपका पाँच हज़ार का जो क्वांटिटी है वो जीरो हो सकते हैं, मगर यहाँ पे जो दस का जो आपका क्वांटिटी मिला वो आपका सौ भी हो सकता है। तो आपको मैं जिस कंपनी के बारे में आज बात करूँगा उसका नाम है rcom, मतलब रिलायंस का एक कम्युनिकेशन कंपनी है, और वो भी किसका, अनिल अंबानी जी का कंपनी है। एक टाइम रिलायंस बहुत ज़्यादा ऑफर दे रहा था, जब रिलायंस कम्युनिकेशन का जो आ, मतलब जीएसएम का जो सिम हुआ करते थे, मैं खुद यूज़ किया हुआ। तो जब मैं यूज़ करता था तब देखता तो बहुत ज़्यादा ऑफर्स मिलते थे। तभी मुझे तब स्टॉक मार्केट के बारे में पता तो था, तब मैं स्टॉक मार्केट में फर्स्ट टाइम आया था, तब मुझे उतना नॉलेज नहीं था, फिर भी कंपनीज के बारे में जानकारी तब उतना नहीं था। इस कंपनी के ऊपर मैं कभी भी आज तक निवेश नहीं किया, मैं हमेशा Penny Stock के ऊपर से दूरी रहता हूँ। पहले जब मार्केट में आया था तब मैं आपको बोल चुका हूँ, बहुत सारे निवेश करके लॉसेस भी किया हुआ हूँ। तो आज मेरे पोर्टफोलियो में Penny Stock तो है, मगर जो कंपनी का फंडामेंटली फाइनेंशियली ग्रोथ अच्छा है उस तरीके से Penny Stock है। तो आपको जानना है मेरे पोर्टफोलियो में कौन सा कौन सा Penny Stock है, तो मुझे कमेंट जरूर करिएगा, उसके ऊपर मैं डिटेल्स वीडियो आपको बना के दूंगा। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का जो डिटेल्स है आप देखेंगे सिक्स मंथ में शायद आपको पंद्रह परसेंट लॉस दिखे। आप कहेंगे सर सिर्फ तो पंद्रह परसेंट है, इसमें क्या हुआ? तो एक साल में देख लीजिए कितना, फिफ्टी फाइव परसेंट का लॉसेस, पाँच साल में कितना, पाँच साल में भी फिफ्टी फाइव परसेंट का लॉसेस। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आप यहाँ पे इसका टोटल जो डिटेल्स है, टोटल जो डेटा है आपको टोटली चेंज हो जाएगा। तो आप देखेंगे कितना, 9.37% का गिरावट। इसका मतलब और क्या, मतलब कुछ बचे ही नहीं है। कितने सारे लोगों ने यहाँ पे, बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया, सर मेरे इन्वेस्टमेंट 120 रुपीज़ के अंदर अंदर है, मतलब अभी मैं क्या करूँ, मेरा तो पैसा पूरा डूब चुके हैं, अभी क्या करूँ। देखिए और क-, करने के लिए कुछ पड़े नहीं है, तो आप अगर यहाँ पे माल बेचेंगे भी तो आपको कुछ मिलने वाला नहीं है, क्योंकि जो ब्रोकरेज है वो ब्रोकरेज कट होकर आपके पास जो पैसा आएगा तो उनमें से कुछ मिलेगा नहीं। तो आपको मैं यही सलाह दूंगा, तो जो पैसा चला गया उसमें और क्या आप कुछ करनी कर ही नहीं सकते, तो इसको छोड़ ही दीजिए। अगर इस कंपनी के ऊपर किसी बड़े कंपनी का हाथ अगर लग गया तो फिर से वो खड़ा हो सकते हैं, क्योंकि इसको कोई तो कंपनी और फंडिंग नहीं देगा, कोई भी बैंक्स लोन्स भी नहीं देंगे, क्योंकि वो सारे बैंक्स को लोन को डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। तो इसीलिए इसको पैसा मिलना और नहीं मिलेगा, तो इस कंपनी को दूसरे अगर कंपनी खरीदारी करे तो फिर से वो खड़ा हो सकते हैं। देखिए एक ध्यान से एक चीज़ देखना, 6 मंथ के चार्ट पैटर्न देखेंगे तो एक बार स्टॉक में एक तेज़ी देखने को मिला था। इस तेज़ी के पीछे एक कारण था, रिलायंस मुकेश अंबानी जी ने इस कंपनी को एक्वायर करने के लिए एक न्यूज, फ्लैश न्यूज सामने आया था। तो न्यूज़ तो मतलब फेक था, उस बेसिस में स्टॉक को भगाया गया था। रिटेल पब्लिक खुश हो गया था कि दो से फिर से मतलब यहाँ पे देखा जाए तो एक साल के चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ, चलो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से तेजी आया था। आपको लग रहा था कि बहुत शानदार एक रैली देखने को मिलेगा, ऐसे बिल्कुल नहीं, फिर से क्रैश हो गया। तो मैं हमेशा बोलता हूँ इस तरीके से कंपनी से दूरी रहिए। उसके पीछे दो वजह है। कंपनी का पहले देखिए मार्केट कैप इतना नहीं था, कंपनी जब गिरते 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 एकदम बर्बाद हो गया तो इसका मार्केट कैप भी बर्बाद हो गया। तो कंपनी का देखिए सारे डिटेल्स अवेलेबल नहीं है। कंपनी कितना 6000 करोड़ का लॉसेस में है। 500 का कंपनी, 500 करोड़ का कंपनी साढ़े छः हज़ार करोड़ का लॉसेस में चल रहा है। क्या उस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? आप पहले दिल को मतलब खुद के दिल को समझाइए। अगर आपका दिल कहता है कि हाँ करना चाहिए तो आप कर सकते हैं। तो डेप्थ के बारे में बात करें तो 45,000 करोड़ के आसपास डेप्थ है। कितने बड़ा डेप्थ लेके बैठा हुआ है। सेल्स ग्रोथ बिग लॉसेस में, प्रॉफिट ग्रोथ शायद आपको पॉजिटिव में दिखे, फिर भी आप प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे तो जो कंपनी पहले प्रॉफिट कर रहा था, अच्छा खासा काम तो कर रहा था पहले 2011, 12, 13 में जब इसका मतलब जो सिम कार्ड चलते थे उस टाइम में कंपनी अच्छा खासा काम कर रहा था। उसके बाद भारती एयरटेल ने और वोडाफोन आइडिया ने इसका हालत ख़राब कर दिया। उसके बाद रिलायंस जियो जब आ गया तो पूरा का पूरा इस कंपनी बर्बाद हो गया। तो देखिए आज कंटिन्यूसली कंपनी का जो लॉसेस है वो बढ़ते जा रहे हैं। बीच में तो एक बार कंपनी 42,000 करोड़ का लॉस किया था और टोटली बैंकरप्ट हो गया। देखिए आपको ये डेटा देखकर खुद ही पता चल जाएगा कंपनी किस तरीके से आपको लॉसेस दिया। बहुत सारे लोग इस चीज़ को देखकर खुश हो जाता है कि सर 3 साल में तो कंपनी ने 30% का रिटर्न दिया तो मेरे तो प्रॉफिट बन गया। तो देखिए ट्रेडर वाला काम हो गया, यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट वाला काम नहीं है। इन्वेस्टर वही करते हैं जो 10 साल 5 साल पीरियड तक वो रहते हैं। तो ट्रेडर में ट्रेडर्स कुछ भी कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पे 50 पैसा भी बहुत महंगा हो सकते हैं। 1 रुपया निवेश करके अगर 50 पैसा भी उसको मिल गया तो दो तीन महीना में, तो फिर भी उसका फंड फिफ्टी परसेंट पॉजिटिव में रहेगा। तो मेरे कहने का मतलब है इस तरीके से कंपनी से दूर रहिए, क्योंकि जिस कंपनी के ऊपर खुद प्रोमोटर माल बेचकर भाग गया, एफ एस भी माल बेच दिया, डी एस के पास छोटा मोटा होल्डिंग है, पब्लिक उस कंपनी के ऊपर मतलब बे इंतहा मतलब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो उस कंपनी के ऊपर आपको क्या करना है, खुद डिसीजन जरूर यहाँ पे समझ चुके हैं। तो मेरे कहने का मतलब है जो कंपनी पंप एंड डंप, देखिए इस तरीके से पंप करके ऊपर लेके जाते हैं रिटेल पब्लिक, रिटेल मतलब जो एच एन आई कैटेगरी से होते हैं, उसके बाद देखिए डंप करते हैं। तो लोग इस भागने मतलब जब स्टॉक भागते हैं उसको देखकर निवेश कर लेते हैं, उसके बाद जब गिरते हैं वो पैनिक सिचुएशन में माल बेचते हैं, उसका फ़ायदा ये बड़े एच एन आई कैटेगरीज उठा लेते हैं। तो मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा इस तरीके से कंपनी से दूर रहिए, क्योंकि इस कंपनी आपको कुछ प्रॉफिट तो नहीं देंगे, उल्टा आपका लॉसेस देंगे और वो भी बड़े से बड़े लॉसेस। तो बाकी आप समझदार हैं, उसके हिसाब से काम करिए। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक लेके। आपको कौन सा टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए मुझे ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।